जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों। लाडलो, सारे के सारे बच्चे परेशान हो रखे SSC GD इस बार PHYSICAL की तरफ से, क्योंकि इतनी स्पीड से इसकी जो कार्रवाई है वो पहली बार चल रही है। मैंने पहले भी बोला था और उसके पीछे रीजन है आने वाली SSC GD 2023 की वैकेंसी, क्योंकि जो भारत सरकार है या गृह मंत्रालय है वो चाहता है कि SSC GD की अगली वैकेंसी भी हम इसी साल के अंदर दे दें, क्योंकि आगे इलेक्शन भी आ रहे हैं, आप सभी को पता है। तो इसी वजह से इतनी हड़बड़ी में ये भर्ती चल रही है जिसकी हद ही नहीं है। सबसे पहले इसकी डेट 15 तारीख शुरू हुई थी कि 15 तारीख से आपके PHYSICAL होंगे, जबकि रिजल्ट नहीं आया था 12 तारीख तक, जबकि पहले से ही ये हो गया था कि 15 तारीख से PHYSICAL होंगे। हर एक बच्चा कंफ्यूज था, 12 तारीख तक रिजल्ट आया नहीं, PHYSICAL कैसे देंगे। उसके बाद में इन्होंने स्कोर कार्ड जारी किया 27 तारीख को और PHYSICAL के लिए डेट दी 24 तारीख। अब 24 तारीख को जैसे डेट आई, एडमिट कार्ड भी जारी हो गए, बहुत सारे बच्चों ने एडमिट कार्ड भी देख ली। उसके बाद में ये मेल रिसीव हुआ कि अब आपका जो 24 तारीख से PHYSICAL शुरू होने वाला था वो पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। क्या कर दिया गया? वो पोस्टपोन कर दिया गया है। उसके बाद में अब फिर बच्चे वापस टेंशन में हो गए कि 24 तारीख से या 25 वालों का हुआ है कि नहीं हुआ, 26 वालों का हुआ है नहीं हुआ। दूसरी बात कि एडमिट कार्ड जिन बच्चों के नहीं आए थे वो पूरी की पूरी डेटें भी अब चेंज हो गई। तो अभी एक नया नोटिस आया है सीआरपीएफ की तरफ से, डायरेक्टर जनरल ऑफ सीआरपीएफ की तरफ से एक नया नोटिस आया लाडलो, ये वाला मैं बताता हूं आपको, इसको पूरा अच्छे से ओपन करके ये जो नोटिस है इसको मैं आपको आपको अच्छे से दिखाता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए क्या है क्या नहीं लिखा हुआ है इसमें। ये देखिए, अब जो ये नया नोटिस जारी हुआ आपका, ये सीआरपीएफ की तरफ से जारी हुआ है और इसमें जो आपका PHYSICAL टेस्ट 24 तारीख से होना था उसी के बारे में है कि जो PHYSICAL का नंबर डिक्लेयर हुआ था उसके बारे में है। जो 24 तारीख से आपका PHYSICAL होना था अब वो 1/5/2023 से होगा। कब से होगा? 1/5/2023, यानी अब 1 मई 2023 से आपके PHYSICAL शुरू होंगे। तो सभी के जो एडमिट कार्ड है वो वापस निकलेंगे दोबारा। Biometric data of shortlist candidate yet receive from SSC as approved by the competent authorised PST PET will now start 1/5/2023, जो कि 24/4 से शुरू होने वाला था। अब वो कब से शुरू होगा लाडलो? अब वो होगा 1/5/2023 से शुरू होगा। तो जिन भी बच्चों का एडमिट कार्ड है अब 1 तारीख से जब आपका शुरू होगा, आप सभी के पास में मेल आ गई होगी, रिसीव हो गई होगी, अब 1/5 से ये पूरा का पूरा शुरू होगा। हो सकता है कि आपकी डेटें भी आगे पीछे हो, अब किसका किस दिन आए वो तो बाद में पता चलेगा, और उससे पहले 27 तारीख को आपका स्कोर कार्ड भी आ जाएगा। ये इतनी जल्दबाजी कर रहे हैं, इसके पीछे रीजन तो नहीं पता क्या है। जहां तक रीजन लग रहा है वो यही है कि आने वाली जो नई वैकेंसी है लाडलू उसकी भी एसएससी अभी से प्लानिंग करने में लगी हुई है, इसलिए जल्दी से जल्दी इस वैकेंसी को क्लोज करना चाहती है। इसीलिए सब पहली बार हो रहा है कि केवल 12 दिन के अंदर अंदर पूरा PHYSICAL लिया जा रहा है।
बारह दिन में सिर्फ, जबकि इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। लगभग पैंतालीस दिन से ज़्यादा समय SSC GD लेती है PHYSICAL में। बारह दिन के अंदर PHYSICAL होगा। और मैं आपको बता दूं, मेडिकल के लिए भी आपको मात्र डेढ़ महीने से ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। इसीलिए जब भी बच्चे PHYSICAL पास कर लेते हैं तुरंत प्री मेडिकल के लिए आ जाना लाड लूँ, ताकि अगर आपकी कोई भी समस्या है वो हम बता सके और आप उसका इलाज कर सको। प्री मेडिकल बैच शुरू हो गए हैं, इस बात का पूरा ख्याल रखें आप कि जैसे ही आपकी PHYSICAL हो जाती है, अगर आप PHYSICAL पास कर लेते हैं प्री मेडिकल करा लेना। क्यों जरूरी है प्री मेडिकल, उसके पीछे का रीजन भी मैं आपको बता देता हूं। क्योंकि इस बार आपको अगर कोई भी पॉइंट दिया जाएगा तो उसको ठीक कराने के लिए आपको समय नहीं दिया जाएगा। विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स यानी चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपका रीमेडिकल होगा ही होगा। ये पिछली भर्ती में भी हुआ था, इस भर्ती में भी यही नियम है। इसलिए पहले से प्री मेडिकल करा लेना ताकि आपकी कोई भी समस्या है वो ठीक हो सके। तो उसके लिए आप आ सकते हैं, जैसे आपका PHYSICAL हो आप तुरंत प्री मेडिकल के लिए अकेडमी आ सकते हैं, नीचे दिए गए नंबर पे वो जानकारी ले सकते हैं। तो आप ये ओरिजिनल नोटिस है लाड लो, ध्यान रखना ये आज का आया हुआ इक्कीस अप्रैल दो हज़ार तेईस का ये नोटिस है, यानी आज का अभी का आया हुआ ये नोटिस है, पूरा का पूरा ओरिजिनल नोटिस है, ध्यान रखना। और ये सभी डिपार्टमेंटों को भेज दिया गया है। अब आपके एक तारीख से PHYSICAL होंगे। जय हिंद, जय भारत लाडलो।